नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। Board Exam 2021 के मद्देनज़र क्या क्या बड़े परिवर्तन देखने को मिल सकते हैं, साथ ही शिक्षा मंत्री का ऑफिशियल इंटरव्यू इस वीडियो के अंदर आपको दिखाऊंगा, जिन्होंने इस वर्ष के बाद अगले वर्ष के एग्जाम में कोरोना महामारी के देखते हुए और नई शिक्षा नीति का हवाला देते हुए बोर्ड के एग्जाम नहीं लेने की सिफारिश की है। वीडियो लास्ट तक पूरा देखना, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। शिक्षा मंत्री मनीष जी सिसोदिया ने अगले वर्ष होने वाले Board Exam को लेकर क्या सहमति दी है, जो कि सभी के लिए जानना जरूरी है। साथियों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मनीष जी सिसोदिया ने भी सरकार के द्वारा लिया गया मातृभाषा में पढ़ाने के तरीके का समर्थन किया है। इंग्लिश माध्यम का जो पैटर्न अब तक चला आ रहा है इंग्लिश मीडियम का, वो अब बंद करने का इन्होंने भी कहा है। साथियों, साथ में सरकारी स्कूल का रिजल्ट को लेकर भी इन्होंने सहमति जताई है कि अच्छा ही रहेगा। लेकिन काम की बात पर अब आकर बात करते हैं। जैसा कि आपको पता है, नई शिक्षा नीति के अंदर दसवीं बोर्ड की एग्जाम को लेना अनिवार्य नहीं किया गया है। यानी इसका अर्थ यह है, कोई राज्य अगर चाहता है कि वो दसवीं के छात्रों की एग्जाम नहीं लेना चाहता है बोर्ड की, तो वो नहीं लेगा, सरकार पर उसका कोई दबाव नहीं है। अब बात आई है बारहवीं बोर्ड की परीक्षाओं को लेकर, तो यहाँ आप ध्यान से देखिए।
डाउटनट पर होगा अब आपके मैथ, Chemistry, Physics और Biology डाउट का सफाया। बस अपने question ki photo खींचो, उसे crop करो और सबमिट करने के 30 सेकंड के अंदर पाओ उसका सॉल्यूशन। class 6 से 12 से लेकर NEET, IIT-JEE mains and advance तक सभी डाउट्स का सफाया। दोस्तों, इसकी एक और खासियत है, एक व्हाट्सएप नंबर दिए गए हैं 8400 400 400, जहां अपनी प्रॉब्लम सबमिट कीजिए और 30 सेकंड के अंदर video solution पाएं। जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया गया है, आज ही डाउनलोड करें DoubtnutApp.
बारहवीं बोर्ड की परीक्षा फिर स्नातक तो प्रवेश के लिए एनटीए ने एक परीक्षा कराने का औचित्य ठीक लगता है, ऐसा सवाल पूछा गया था। यानी कि नई शिक्षा नीति में एक प्रावधान किया गया है कि अब बारहवीं के प्रतिशत का कोई मतलब ही नहीं रहेगा। यानी आपको जब कॉलेज के अंदर एडमिशन लेना होगा तो उसके लिए एक अलग ही एग्जाम करवाएगा एनटीए, तो फिर बारहवीं की परीक्षा का मतलब क्या हुआ? तो इन्होंने शिक्षा मंत्री जी ने कहा है, यदि स्नातक स्तर में दाखिले के लिए एनटीए से टेस्ट कराना है तो फिर बारहवीं बोर्ड परीक्षा का औचित्य क्या है। आगे इन्होंने सवाल पूछा है कि जब उस शिक्षा के अंदर कॉलेज और यूनिवर्सिटी के अंदर बारहवीं के नंबरों का कोई मतलब ही नहीं रहेगा तो फिर बारहवीं बोर्ड को ख़त्म कर देना चाहिए दसवीं बोर्ड की तरह ही। तो इन्होंने कहा है बारहवीं बोर्ड को ख़त्म नहीं करके बारहवीं के बच्चों को सतत मूल्यांकन करें। अमेरिका में बारहवीं के बच्चों को शुरू से ही मूल्यांकन किया जाता है, दूसरे देश बच्चों में बोर्ड परीक्षा नहीं दिला रहे। बोर्ड सतत मूल्यांकन करे, साल में एक बार Board Exam नहीं हो, इसको लेकर बच्चों में हवा रहता है। बोर्ड के पास बच्चों के मूल्यांकन के लिए मैकेनिज्म होना चाहिए। ओवरऑल इन्होंने कहा है कि अब बच्चों को बोर्ड की एग्ज़ाम बंद ना करके उनको सतत मूल्यांकन का अवसर प्रदान करना चाहिए, जिससे कि बच्चों के अंदर स्वयं के मूल्यांकन करने से उनका व्यक्तित्व कौशल तथा पढ़ाई के अंदर भी सहायता मिलेगी। साथियों, इन्होंने बारहवीं बोर्ड तथा दसवीं बोर्ड दोनों ही बोर्ड के प्रतिशत का अब आने वाले समय में महत्व को नहीं देखते हुए सरकार से यही अपील की है। अगर आपका इस वीडियो को लेकर कोई डाउट है तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ताकि मैं आपके सभी डाउट क्लियर कर सकूं, क्योंकि नई शिक्षा नीति आने की वजह से बहुत से छात्रों के अंदर डाउट हैं और वही मेरा उद्देश्य है कि आपका कोई डाउट ना रहे।